हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel exam elite zone में। आज हम लोग इस वीडियो में chsl 2023 के tier 2 के मैथ के पेपर को आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, जो कि 10 जनवरी 2024 को एग्जाम हुआ था, उसी का पेपर है। इसके हम मैथ के पेपर को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। यह एग्जाम उस छात्रों का हुआ था जिसका एग्जाम कुछ सेंटर पे कैंसिल हो गया था, उसी सबका सेकेंड पेपर के रूप में एग्जाम हुआ था। इससे पहले जो एग्जाम इसका एक पेपर हुआ था नवंबर में, नवंबर 2023 का, उसका हम लोग सॉल्व करवा के इस चैनल पे अपलोड कर दिया है। अभी तक नहीं देखे हैं तो उसको भी आप देख सकते हैं, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो ये 2024 का सबसे लेटेस्ट पेपर है मेंस का। तो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा टोटल 30 के 30 सवाल, और आपको सबसे लेटेस्ट पैटर्न SSC का मेंस का पेपर का क्या रहा है उसकी भी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है। तो आप वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि हर एक 30 सवाल हर एक कॉन्सेप्ट आपको सिखाएगी। आपको हर एक क्वेश्चन को हम बेसिक और शॉर्ट तरीके से भी बताएंगे। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको अच्छे समझ में आएगा, या फिर अगर आप अच्छे से तैयारी भी कर लिए हैं, मेंस की तैयारी कर रहे हैं सिर्फ, तो भी आपको समझ में आएगा कि मेंस के सवाल को एग्जाम में कैसे कम से कम समय में सॉल्व करने चाहिए। तो वीडियो के अंत तक अवश्य ही बने रहिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले। अगर वीडियो आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लास्ट में लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। देखिए पहला सवाल, पहला सवाल है, कहा गया है एक पुत्र और पिता की आयु का योग 52 वर्ष है। ठीक, आगे कहा गया है 4 वर्ष बाद पिता की आयु पितृ की आयु की 4 गुना हो जाएगा। मतलब देखिए, अगर सन का एज 4 साल के बाद अगर एक्स आयु होती है, एक्स वर्ष होती है, तो फादर का कितना हो जाएगा, फोर एक्स, मतलब 4 गुना कहा गया है। ये कब का है, तो ये 4 साल बाद का है। ठीक, हमसे स्टार्टिंग में क्या कहा, क्या कहा गया है, एक पुत्र और पिता की आयु का योग मतलब 52 साल है, कब, अभी का। तो अगर हम इसको हम बोले 4 साल बाद इस दोनों का आयु का योग कितना हो जाएगा, फाइव एक्स। ठीक है, अगर किसी भी दो पुत्र और पिता के आयु का योग अभी 52 साल है तो 4 साल बाद कितना योग होगा, तो देखिए 4 साल पिता में भी बढ़ेगा और 4 साल पुत्र में भी बढ़ेगा, मतलब टोटल हमारे इसमें 8 साल और ऐड कर देते हैं, मतलब 60 साल हो जाएगा। 4 साल के बाद दोनों का योग, मतलब फाइव एक्स का वैल्यू हमें 60 दे दिया है, एक्स का वैल्यू कितना जाएगा, बारह पाँच सात, मतलब 12। एक्स क्या है हमारा, पुत्र की आयु है। पुत्र की आयु कब की, 4 साल बाद की पुत्र की आयु। मतलब अगर हम कहें पुत्र की आयु 4 साल बाद 12 साल है, तो कहा गया है इसकी वर्तमान आयु कितनी होगी, मतलब 4 वर्ष पहले कितनी होगी, मतलब 12 माइनस 4 कर लेंगे, मतलब 8 वर्ष हो जाएगा। मतलब पुत्र की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, 8 वर्ष होगा। इस तरह से आप फादर का भी निकाल सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 में। देखिए बहुत ही बेहतरीन सवाल है, पाइप एंड सिस्टर्न का है। कहा गया है दो पाइप एक टंकी को अलग अलग तौर पर 36 और 45 मिनट में भर सकता है। टंकी में लगा एक निकास पाइप भी है जो 40 लीटर प्रति मिनट प्रति मिनट जो है 40 लीटर पानी को निकालता है। तीनों पाइप एक साथ खोल दिया जाता है तो टंकी 1 घंटे में भर जाता है। तो टंकी की क्षमता एवं धारिता लीटर में ज्ञात करना। देखिए मान लेते हैं पाइप एक ए है, जो क्या है 36 मिनट में टंकी को भर देता है, जबकि दूसरा पाइप क्या है बी है, टंकी को 45 मिनट में भर देते हैं। मानते हैं इस दोनों का एलसीएम कितना जाएगा, 180 यूनिट क्या है या फिर 180 लीटर टंकी की क्षमता है। तो देखिए ए की क्षमता कितनी हो जाएगी पाँच, एक एक सौ अस्सी बटे छत्तीस करेंगे तो पाँच, बी की क्षमता कितनी हो जाएगी चार। मतलब अगर हम इस दोनों सिर्फ इस दोनों पाइप को हम भरें मतलब खोल दें तो कितने टाइम में भर देगा, एक सौ अस्सी बटे नौ, मतलब बीस मिनट में क्या हो जाएगा, ये पूरे पाइप को भर देता है। लेकिन सवाल में क्या कहा गया है, पाइप एक सीबी है जो क्या करता है, खाली करता है, कितना, तो 40 लीटर पर मिनट, ठीक है, और ये एक घंटे तक चलता है। हम क्या करते हैं कि हमारा जो टंकी अगर ए और बी दोनों ही काम करे तो सिर्फ 20 मिनट में ही टंकी फुल हो जाएगा। लेकिन क्या है, टंकी भरता कितना है, कितना मिनट में, 60 मिनट में टंकी भरता है, ये हमें सवाल में दे दिया है। 60 मिनट में भरा, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए और बी जो अपने अगर मान लेते हैं टंकी की क्षमता अगर 180 लीटर जो क्या है दोनों क्या है 20 मिनट में भर दिया, ठीक है, तो 180 लीटर भर दिया, 60 मिनट में कितना लीटर भरा होगा, तीन गुना, मतलब 540 लीटर क्या होगा, ए और बी भरा है, ठीक है। लेकिन सी क्या करता है, टंकी की अगर क्षमता अगर 180 यूनिट है मतलब 540 यूनिट भरा है, तो सी क्या है इसमें से 40 लीटर पर मिनट मतलब 60 मिनट में कितना जाएगा, 2400 लीटर पानी को क्या करता है, ये निकाल लेता है, ठीक है। पानी जो है 2400 लीटर क्या है निकालता है, निकलता कितना है तो देखिए एक 540 में 180 कर लेंगे तो निकला कितना आपको 360 ही हुआ, 360 यूनिट का वैल्यू आपको दे दिया है कितना, चौबीस सौ एक सौ अस्सी यूनिट का वैल्यू आपको निकालना है, सिंपल है। मतलब आपको इसको 360 इंटू एक सौ अस्सी कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, मतलब अठारह दूनी छत्तीस, मतलब 1200 लीटर क्या है टंकी का क्षमता आपको यहाँ से आ जाएगा। सिंपल है, उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखिए, कहा गया है एक कारखाने में, एक कारखाने में 100 श्रमिक का उनके मासिक वेतन के अनुसार बंटन, औसत वेतन क्या है 4500 रुपया है, ठीक है, माध्यिका वेतन 4900 रुपया है। तो कहा गया है बहुलक वेतन ज्ञात करना है। आपको रिलेशन पता होगा, मतलब बहुलक मतलब मोड्स, बहुलक इज इक्वल टू क्या होता है, थ्री टाइम्स ऑफ माध्यिका, थ्री इंटू माध्यिका माइनस टू टाइम्स ऑफ माध्य। माध्य क्या होता है, औसत जो होता है वही माध्य होता है। बहुलक निकालना है, माध्यिका आपको दिया हुआ थ्री इंटू माध्यिका दे दिया कितना उनचास सौ, उनचास सौ इंटू माध्य आपका दिया है पैंतालीस सौ। बस इसी को सॉल्व कर लीजिए, आपका आ जाएगा। देखिए उनचास को तीन से करेंगे कितना, एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस पे डबल जीरो माइनस से कितना हो जाएगा नौ हजार, मतलब चौदह हजार सात सौ में से नौ हजार माइनस कितना होगा पाँच हजार सात सौ सत्तावन सौ, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर चार को देखिए, सिंपल बेसिक सवाल है। कहा गया a hollow cube is made of paper to have a volume 512 cubic unit. आपको पता है क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, भुजा का क्यूब मतलब a cube is equal to 512, मतलब ए साइड का वैल्यू कितना जाएगा आठ, ठीक है, आठ यूनिट साइड का वैल्यू आ गया। पूछा गया how much paper in square unit will be required to make the cube, मतलब एरिया निकालना है। एरिया क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर, मतलब सिक्स इंटू एट का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटी फोर, मतलब दोनों को मल्टीप्लाई कर ले चौबीस और ये कितना हो जाएगा छत्तीस दो और तीन तीन सौ चौरासी। मतलब सिंपल बेसिक सवाल है, इस सब सवाल को आप पाँच से सात सेकंड में सॉल्व कर सकते हैं एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर पाँच को देखेंगे, एक लंब आयताकार डिब्बे की लंबाई 1.6 मीटर, चौड़ाई 90 सेंटीमीटर, ऊंचाई कितना है 60 सेंटीमीटर है। 6 centimetre into five centimetre into forty M M आयाम वाले साबुन के केकों को डिब्बे में इस प्रकार पैक किया जाना है कि डिब्बे में कोई जगह खाली न बचे। डिब्बे में कितने केक पैक किए जा सकते हैं, मतलब देखिए एक आयताकार है तो उसका वॉल्यूम, मतलब उसका वॉल्यूम कितना जाए 1.6 को क्या करना है आपको मीटर में कन्वर्ट कर लीजिए, कितना एक सौ साठ मीटर, सौ सेंटीमीटर इंटू नाइन्टी बड़े, और ये कितना जाएगा सिक्सटी। बड़े जो आयताकार डिब्बे है उसका आयतन बटे जो आप साबुन का जो आयाम है उसका आयतन, दोनों को डिवाइड कर लीजिए, नंबर ऑफ आपका कितना उसमें अटेगा वो आपका आ जाएगा। तो छह सेंटीमीटर इंटू ये कितना है पाँच सेंटीमीटर, चालीस एम एम को कितना करेंगे हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा चार सेंटीमीटर। काट लीजिए बीस या साठ, तीन दूनी छः और ये कितना जाएगा आपका अस्सी, मतलब अस्सी इंटू नब्बे कितना हो जाएगा नौ आठ बहत्तर, मतलब बहत्तर सौ, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर छः को देखेंगे, दस वर्ष पहले पिता की आयु उसके पितृ पुत्र की आयु की तिगुनी थी। मतलब दस वर्ष पहले अगर मान लीजिए सन का एज एक्स है तो फादर का एज कितना हो जाएगा थ्री एक्स, ये कब की है तो दस साल पहले की है, ठीक है। वर्तमान एज कितना हो जाएगा दोनों के एज में हम टेन टेन एड कर लेंगे, ठीक है। आगे कहा गया दस वर्ष बाद पिता की आयु उसके पुत्र की आयु की दोगुनी हो जाती है, मतलब अगर पुत्र की आयु दस साल पहले एक्स है तो दस साल बाद कितना हो जाएगा एक्स प्लस ट्वेंटी, और फादर का आयु कितना हो जाएगा थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी। ये कहा गया फादर की आयु पुत्र की आयु की दोगुनी है, मतलब ये टू एक्स इतना हो जाएगा, मतलब एक्स का वैल्यू कितना जाएगा एक्स इज इक्वल टू कितना होगा चालीस माइनस बीस, मतलब बीस। एक्स का वैल्यू आपका आ गया बीस। पूछा क्या गया है उनकी वर्तमान आयु का अनुपात निकालना है। देखिए तो पुत्र की आयु कितना हो जाएगा आपको देख लीजिए यहाँ से, पुत्र की आयु कितना हो जाएगा बीस और फादर का आयु कितना हो जाएगा बीस तिहाई साठ। ये कब है तो दस वर्ष पहले, ये है दस वर्ष पहले हम लिए थे दस वर्ष पहले, तो वर्तमान कितना हो जाएगा तीस, इसमें दस ऐड कर लेंगे तीस हो जाएगा कितना पुत्र की आयु और फादर का आयु कितना हो जाएगा सेवेंटी। हमसे क्या पूछा क्या गया है पिता और पुत्र की आयु का रेशियो, मतलब सात रेशियो तीन, ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सात में देखिए, सात में कहा गया है क्रिकेट मैच में ग्यारह खिलाड़ी द्वारा बनाए गए रन इस प्रकार है छह सोलह एक सौ इक्कीस इक्यावन एक सौ एक इक्यासी एक सोलह नौ ग्यारह और सोलह। डाटा के माध्यिका की गणना करना है। माध्यिका क्या होता है, अगर कोई डाटा इस तरह से दिया हुआ है इसको एस्केंडिंग या फिर डिस्केंडिंग मतलब आरोही या फिर अवरोही क्रम में अरेंज करने के बाद जो मिडिल वाला टर्म होता है वही क्या होता है माध्यिका होता है, ठीक है। देखिए अगर टोटल कितना खिलाड़ी है ग्यारह, तो कौन सा टर्म होगा ग्यारह प्लस एक बट्टे दो, मतलब छठा टर्म क्या होगा, सिक्स टर्म आरोही या फिर अवरोही क्रम में अरेंज करने के बाद जो सिक्स टर्म आएगा वही क्या होगा, उसका माध्यिका होगा। देखिए अरेंज कीजिए, देखिए पहला टर्म क्या हो जाएगा आपका वन, सेकंड टर्म कितना हो जाएगा सेवन, थर्ड टर्म कितना जाएगा नाइन, उसके बाद कितना जाएगा ग्यारह, उसके बाद आपका आ जाएगा चौथा, पांचवा टर्म कितना जाएगा सोलह, पांचवा टर्म आपका होगा सोलह, छठा टर्म भी क्या जाएगा सोलह। देखिए सोलह दो दो बार है तो मतलब माध्यिका कितना जाएगा आपका सिक्सटीन, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, कहा गया है सोलह प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से निवेश की गई पच्चीस सौ की धनराशि कितने वर्षों में इकतालीस सौ रुपीज हो जाएगी। तो देखिए पच्चीस सौ रुपया का इकतालीस सौ रुपया होना मतलब कितने प्रतिशत बढ़ गया, तो ये कितना हो जाएगा पच्चीस सौ इंटू कितना होगा सोलह सौ बढ़ा, इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे कितना जाएगा पच्चीस से जीरो कैंसिल मतलब पच्चीस चौका जो कितना ये सौ मतलब आपको हो जाएगा चौसठ, चौंसठ प्रतिशत क्या हो गया, यानी इसका वृद्धि हुआ, मतलब सोलह प्रतिशत की दर से कितने वर्ष में चौसठ परसेंट हो जाएगा, एक साल में सोलह प्रतिशत लग रहा है तो चार साल में कितना हो जाएगा चौंसठ प्रतिशत लगेगा। तो ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट है। इसे भी बना सकते हैं फिर सिंपल आप ये जो साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है P into R into T बटे hundred is equal to interest, वैसे भी आप सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन देखिए अगला सवाल है, सतहत्तर सौ छियासी की धनराशि को ए बी और सी के बीच इस प्रकार बांटा जाता है कि ए की धनराशि को बी के धनराशि का अनुपात तीन अनुपात चार है, मतलब ए और बी के धनराशि के बीच का अनुपात तीन अनुपात चार है। आगे कहा गया है तथा बी की धनराशि और सी की धनराशि का अनुपात मतलब बी का और सी का अनुपात दिया है आपको बारह अनुपात तेरह, तो बी को प्राप्त होने वाली धनराशि कितनी है। तो हम निकालेंगे A ratio B ratio C. देखिए सी इसको हम तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना जाएगा नौ अनुपात बारह और बारह दोनों मिल जाएगा, मतलब नौ अनुपात बारह अनुपात तेरह। ये किस क्या हो जाएगा ए बी सी के धनराशि के बीच का अनुपात, ए बी सी के धनराशि के बीच का अनुपात कितना जाएगा नौ अनुपात बारह अनुपात तेरह। हमसे क्या पूछा गया है बी का प्राप्त होने वाली धनराशि कितनी है, मतलब बारह यूनिट का वैल्यू हमें निकालना है। दोनों को देखिए जोड़े कितना जाएगा पच्चीस चौंतीस यूनिट का वैल्यू आपको दिया हुआ है कितना सतहत्तर सौ छियासी, तो बारह यूनिट का वैल्यू कितना होगा, मतलब सतहत्तर सौ छियासी बट्टे चौंतीस इंटू बारह, इसी का वैल्यू निकाल देखिए छः और ये कितना जाएगा सत्रह, डिवाइड कर लीजिए इस सबको तो कितना दस सत्तर चौका अड़सठ, सत्रह चौका अड़सठ हो गया आपका अड़सठ यानी नौ अंठानवे, सत्रह पाँच पचासी, एक सौ छत्तीस, सत्रह आठ एक सौ छत्तीस, मतलब एक सौ अंठावन इंटू छः कर लीजिए तो कितना होगा छः आठ अड़तालीस, चार छः पंचे तीस, चार चौंतीस और छः चौका चौबीस, तीन सत्तर सत्ताईस सौ अड़तालीस आपको ऑप्शन नंबर तीन में दिया है। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर दस को देखिए, कहा गया है त्रिभुज एक्स वाई जेड में X Y is equal to पाँच, Y Z is equal to सात है और क्यू वाई जेड का एक बिंदु इस प्रकार है कि एक्स क्यू एंगल एक्स को समद्विभाजित करता है, तो वाई क्यू और वाई जेड का मान निकालना है, का अनुपात का मान निकालना। देखिए एक ट्रायंगल है एक्स वाई और जेड, एक्स वाई का वैल्यू पाँच सेंटीमीटर दिया है, वाई जेड का वैल्यू आपको दिया है सात सेंटीमीटर। तो कहा गया क्यू क्या है, वाई जेड पर एक बिंदु है, वाई जेड पर।
ये सॉरी जेड एक्स है, ये जेड ये सात, यहाँ जेड एक्स क्या है सात है, और क्यू क्या है वाई जेड पर एक बिंदु है जो एंगल एक्स को समद्विभाजित करता है। तो पूछा क्या गया है वाई क्यू और क्यू जेड का रेशियो निकालना है। बहुत ही सिंपल सवाल था। ये देखिए क्या है, समद्विभाजक थ्योरम क्या कहता है कि जब कोई एंगल को कोई भी लाइन समद्विभाजित करता है तो जो ये जो रेशियो होगा, ये जो वैल्यू होगा, ये इसका रेशियो और इसका रेशियो के बराबर होगा। मतलब वाई क्यू का वैल्यू पाँच और वाई जेड का वैल्यू कितना जाएगा सेवन, दोनों का जो रेशियो होगा वह पाँच अनुपात सात होगा। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखिए, कहा गया है उनहत्तर और बिरानवे के बीच आने वाली अभाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात करना है। सिंपल है, उनहत्तर से लेकर के बिरानवे के बीच में जिन जो जो भी संख्या अभाज्य है उसका औसत निकालना है। देखिए उनहत्तर के बाद सत्रह, सत्तर क्या है भाज्य संख्या है, इकहत्तर एक क्या हो जाएगा अभाज्य संख्या, उसके बाद होगा बहत्तर, बहत्तर नहीं है, तिहत्तर क्या है एक अभाज्य संख्या है, उसके बाद क्या है पचहत्तर नहीं है, छिहत्तर सत्तर क्या है एक अभाज्य संख्या है, सतहत्तर भी अभाज्य संख्या नहीं है, अठहत्तर नहीं है, सेवेंटी नाइन मतलब उनासी है, फिर इक्यासी भी नहीं है, बिरासी नहीं है, तिरासी है, फिर तिरासी के बाद आपको चौरासी नहीं है, पचासी नहीं है, छियासी नहीं, सतासी भी नहीं है, अट्ठासी भी नहीं है, नवासी है, एट्टी नाइन है, उसके बाद आते हैं एट्टी नाइन के बाद ए नब्बे नहीं है और इक्यानवे भी नहीं है। मतलब ये सभी क्या है आपका अभाज्य संख्या है। इकहत्तर, तिहत्तर, उनासी, तिरासी और पचासी, ये पांच जो है क्या है एक अभाज्य संख्या है। इस सभी का औसत निकालना है। तो देखिए औसत क्या है, आपको संख्या मान लीजिए, मान लेते हैं पचहत्तर एक संख्या है जो इस सभी का औसत है। तो पचहत्तर है तो यहाँ पर जोड़ लीजिए, देखिए कितना है इकहत्तर है मतलब चार कम है, चार माइनस कर लीजिए। ये कितना है दो कम है, पचहत्तर से दो माइनस कर लीजिए। ये कितना है चार ज्यादा है, चार जोड़ लीजिए। ये कितना ज्यादा है आठ ज्यादा है, आठ जोड़ लीजिए। ये कितना ज्यादा है तो आपका चौदह ज्यादा है, डिवाइडेड बाय इसको कर लीजिए पांच, मतलब देखिए चार से चार ज्यादा कैंसिल, ये कितना बाईस में से दो गया बीस, मतलब बीस बट्टे पाँच, मतलब जो पचहत्तर हम लिए थे पचहत्तर में और चार जोड़ जाएगा, मतलब उनासी क्या हो जाएगा, इस सभी संख्याओं का औसत है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर बारह को देखेंगे, बहुत ही शानदार सवाल है। कहा गया है एक चुनाव में नब्बे प्रतिशत मत पाने वाला उम्मीदवार आठ सौ मतों के अंतर से चुनाव को जीतता है। डाले गए मतों की कुल संख्या कितनी है? ध्यान देने वाली बात यहाँ पर कहा गया है चुनाव में केवल दो उम्मीदवार भाग ले रहे हैं और सभी क्या है डाले गए मत क्या है वैध है। ठीक है, सभी डाले गए जो वोट है वो सभी क्या है वैलिड है, मतलब एक को नब्बे प्रतिशत मिला है, दूसरे को कितना मिला होगा दस परसेंट मिला होगा। अब कहा गया है जो नब्बे प्रतिशत वोट मिला है उसको वह क्या है, इससे क्या है वह अस्सी आठ सौ क्या है ज्यादा है, मतलब अस्सी परसेंट हुआ, दोनों का अंतर अस्सी परसेंट का वैल्यू हमें क्या दिया है आठ सौ। तो हमें निकालना क्या है डाले गए मत की संख्या, मतलब हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालना है। एक परसेंट का वैल्यू कितना जाएगा आपको दस, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा एक हजार, मतलब ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। इस तरह के सवाल आपके मेंस में पूछे गए हैं, देख सकते हैं कितना ही आसान सवाल है। क्वेश्चन नंबर तेरह सिंपल है, सिंप्लीफिकेशन का सवाल है। रूट अंडर छह सौ पच्चीस को निकालेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस ये देखिए कितना जाएगा पच्चीस और ये कितना जाएगा दस, मतलब टू पॉइंट फाइव प्लस ये कितना जाएगा दो जीरो निकले मतलब हंड्रेड, मतलब पच्चीस बट्टे हंड्रेड मतलब zero point two five plus ये कितना जाएगा पच्चीस, नीचे में कितना जाएगा तीन जीरो निकल जाएगा, तीन जीरो से तीन जीरो, तो आपका कितना जाएगा पच्चीस बटे तीन जीरो मतलब zero point zero two five. बस इसी को आपको जोड़ना है और आपको आंसर बताना है। मतलब देखिए यहाँ, यहाँ पर कितना है पचास हो गया, ये कितना है ढाई सौ, मतलब देखिए पचास प्लस दो सौ पचास मतलब कितना होगा सात सौ पचास प्लस कितना है जीरो पॉइंट टू फाइव, जो कितना होगा सेवन सेवन फाइव, मतलब पॉइंट के बाद सेवन सेवन फाइव आपका आंसर ऑप्शन नंबर टू में दिया है, वो हो जाएगा आपका आंसर। जो जाएगा पच्चीस प्लस दो सत्ताईस point seven point seven five option number दो आपको दिया है, ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, बेसिक सवाल है, ये भी बेसिक सवाल ही है, चक्रवृद्धि चक्रवृद्धि ब्याज का सवाल है। कहा गया यदि ब्याज दर पहले वर्ष में टू पॉइंट फाइव प्रतिशत है और दूसरे वर्ष में क्या है दो प्रतिशत है, तो दो वर्ष में छह हजार का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। देखिए छह हजार रुपया है, इसका दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज आपको निकालना है। देखिए पहले वर्ष कितना ब्याज हो जाएगा, देखिए छह हजार का ढाई परसेंट कितना हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा ये एक सौ पचास ये हो जाएगा। अब मल्टीप्लाई कीजिए, दो जीरो दो जीरो हो जाएगा कैंसिल, तीन जीरो मतलब पच्चीस छक्का डेढ़ सौ। सेकेंड ईयर इसका कितना हो जाएगा, इसका दो परसेंट मतलब एक सौ बीस। चक्रवृद्धि ब्याज है तो इस पे भी क्या होगा, दो परसेंट का ब्याज लगेगा, तो आपका एक सौ पचास का दो परसेंट का ब्याज कितना हो जाएगा तीन रुपया, ठीक है, तीन रुपया आपका हो जाएगा, मतलब तीन सौ तीन रुपया हो जाएगा। यही पूछा गया है ये ब्याज कितना होगा, सभी को जोड़ दिए कितना दो सौ सत्तर प्लस तीन दो सौ तिहत्तर, मतलब ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। सिंपल सवाल है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखेंगे। पंद्रह में कहा गया है सुदर्शन और अब्राहम दो रिक्तियों के लिए साक्षात्कार के लिए उपस्थित हुए। सुदर्शन के चयन की प्रायिकता एक बट्टे तीन है और अब्राहम की चयन की प्रायिकता एक बट्टे पांच है। इनमें से किसी के भी चयन न होने की प्रायिकता कितना है, मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ ए नॉट, मान लेते हैं सुदर्शन का ए है, into probability of B not, मतलब मान लेते हैं प्रोबेबिलिटी अब्राहम का बी है, तो A not into probability of, मतलब ये देखिए चयन न होने की प्रायिकता कितना सुदर्शन का इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ चयन न होने की प्रायिकता अब्राहम का, यही वैल्यू आपको क्वेश्चन में निकालना है। देखिए चयन होने की प्रायिकता अगर एक बट्टे तीन है तो चयन न होने की प्रायिकता कितना होगा, वन माइनस वन बट्टे तीन मतलब दो बट्टे तीन इंटू अब्राहम की प्रायिकता कितना है एक बट्टे पांच, चयन होने की, चयन न होने की प्रायिकता कितना जाएगा एक वन माइनस एक बट्टे पांच मतलब कितना जाएगा चार बट्टे पांच। इसी का वैल्यू आपको निकालना है, मतलब कितना जाएगा आठ बट्टे पंद्रह, आठ बट्टे पंद्रह ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सोलह को देखेंगे। सोलह में बेसिक सिंप्लीफिकेशन है। देखिए तीन सौ तैंतालीस का क्यूब रूट निकालना है, कितना जाएगा सात, फिर सात का भी क्यूब रूट और इसका होल क्यूब। देखिए तो क्यूब से तो क्यूब हो जाएगा कैंसिल, मतलब कितना हो जाएगा सिर्फ सात इंटू इसी तरह इसका भी है, ये कितना जाएगा आपका छह, और छह का भी क्यूब रूट और उसका भी क्यूब मतलब छह हो जाएगा, सिर्फ छह को सात से मल्टीप्लाई कितना जाएगा बयालीस। सिंपल है। क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखेंगे। सत्रह में कहा गया है ए बी को तैंतीस प्रतिशत लाभ पर एक घड़ी को बेचता है, मतलब ए अगर किसी सामान को सौ रुपया में खरीदता है तो बी को एक सौ तैंतीस रुपया में बेचेगा। आगे कहा गया है बी उसे बीस प्रतिशत की हानि पर सी को बेचता है, मतलब सी अगर बी किसी सामान को एक सौ तैंतीस रुपया में खरीदता है तो इसका बीस परसेंट लाभ मतलब कितना होगा, इसका चार बट्टे पाँच में सी को बेचा। यदि सी पाँच सौ बत्तीस मतलब इसका जो वैल्यू दिया है आपका पाँच सौ बत्तीस भुगतान करता है तो ए का क्रय मूल्य निकालना है, मतलब इतना का वैल्यू आपका पाँच सौ बत्तीस है तो एक सौ यूनिट का वैल्यू आपको निकालना है। देखिए इसको काटिए चार से, तो ये चार से चार कट जाएगा, ये चार से चार कैंसिल, मतलब वन यूनिट का वैल्यू कितना जाएगा आपका, one unit is equal to five, तो हंड्रेड यूनिट इज इक्वल टू कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है तो वीडियो को अवश्य ही लाइक कर दें, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दें और चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर ले इस तरह के वीडियो के लिए। क्वेश्चन नंबर अठारह में देखेंगे, रिचा के व्यय और बचत का अनुपात दो अनुपात एक है, मतलब एक्सपेंडिचर और सेविंग। ठीक है, अगर मान लेते हैं दो सौ रुपया एक्सपेंडिचर है मतलब व्यय है, बचता कितना है एक सौ रुपया, तो इनकम कितना आ जाएगा तीन सौ रुपया। ये सिंपल है। आगे कहा गया है यदि आय और व्यय में क्रमशः बीस परसेंट, मतलब आय अगर तीन सौ रुपया है, इसमें अगर हम बीस परसेंट की वृद्धि कर देंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ तीन सौ साठ रुपया। ठीक है, और पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि किसमें होती है व्यय में, मतलब खर्च में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि, मतलब दो सौ में पंद्रह परसेंट वृद्धि करके कितना हो जाएगा दो सौ तीस रुपया। ठीक है, सेविंग कितना बचाया, सेविंग कितना जाएगा इसका, तो पूछा गया है तो उसकी बचत में प्रतिशत वृद्धि निकालना है। देखिए तीन सौ साठ रुपया कोई आदमी कमाता है और दो सौ तीस खर्च करता है, बचेगा कितना इसका, तो एक सौ तीस। तो पहले के कंपेरिजन में कितना की वृद्धि हुई, पहले अगर एक सौ रुपया बचाता था, अब कितना बचा रहा है एक सौ तीस, कितना परसेंट की वृद्धि हुई तीस परसेंट की। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देखेंगे, एक लंब प्रिज्म का आधार एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी प्रत्येक भुजा की क्या बताया गया है चार सेंटीमीटर का है। ठीक, आगे कहा गया है यदि पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल 120 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो प्रिज्म का आयतन ज्ञात करना है। सिंपल बेसिक सवाल है, प्रिज्म का आयतन आपको पता होना चाहिए क्या होता है, area of base, area of base into height. देखिए बेस क्या है, समबाहु त्रिभुज है, मतलब रूट अंडर थ्री बट्टे साइड का स्क्वायर, साइड कितना दिया है चार, मतलब कितना हो जाएगा सोलह। आपको हाइट नहीं दिया, हाइट कैसे निकालेगा, तो देखिए यहाँ पर दिया है आपका प्रिज्म का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, तो बेस का पेरीमीटर इनटू हाइट। बेस का पेरीमीटर कितना हो जाएगा, देखिए बेस क्या है समबाहु त्रिभुज है, पेरीमीटर कितना हो जाएगा बारह, मतलब चार तिया बारह इंटू हाइट आपको निकालना है और एक, एक सौ बीस यूनिट दिया है, मतलब कितना जाएगा दस, मतलब हाइट आपका आ जाएगा दस, तो यहाँ पर लिख लेंगे आप दस, चार चौके कितना जाएगा सोलह, मतलब चालीस रूट अंडर तीन आपका आ जाएगा प्रिज्म का आयतन। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। सिंपल था, बेसिक से सवाल पूछे गए थे। क्वेश्चन नंबर बीस में देखिए, सोहन क्रय मूल्य पर चीनी, सॉरी क्वेश्चन नंबर बीस में कहा गया सोहन क्रय मूल्य पर चीनी बेचता है लेकिन वह खराब बाटों का प्रयोग करता है, जिस कारण से क्या है उसको अट्ठाईस प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। देखिए जब कभी भी इस तरह के सवाल आए तो आपको सिंपल करना है। देखिए अट्ठाईस प्रतिशत लाभ अर्जित करने का मतलब इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना जाएगा, ये सात बटे पच्चीस, मतलब अगर कोई सामान पच्चीस रुपये का है कितना बेचेगा उसको, बत्तीस रुपया में। लेकिन वाट मतलब वेट के केस में क्या होगा, अगर कोई सामान बत्तीस ग्राम का है कितना ग्राम देगा अट्ठाईस परसेंट लाभ अर्जित करने के लिए, पच्चीस ग्राम। सिंपल है, अगर बत्तीस ग्राम का कोई सामान है तो उसको पच्चीस ग्राम देगा तो उसको अट्ठाईस प्रतिशत का लाभ होगा। हमें क्या कहा गया, अगर थ्री पॉइंट टू के जी का चीनी के बदले कितने ग्राम देगा, मतलब थ्री पॉइंट टू मतलब दस से डिवाइड कर देंगे, इधर थ्री पॉइंट टू का वैल्यू कितना जाएगा टू पॉइंट फाइव, मतलब थ्री पॉइंट टू के जी की जगह पर कितना देगा two point five K G, two point five K G की वैल्यू ग्राम में दिया है, मतलब पच्चीस सौ ग्राम, ऑप्शन नंबर तीन। देखिए इस तरह सवाल को आप इस तरह सॉल्व करेंगे बहुत ही कम सेकंड में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस को देखिए, बहुत ही बेसिक सवाल है, छह के प्रथम आठ गुणजों का औसत ज्ञात कीजिए। छह के प्रथम आठ गुणज मतलब छह बारह, इस तरह से कितना जाएगा अड़तालीस तक। इसका क्या निकालना है औसत। जब कभी भी इस तरह का सीरीज रहे, कोई भी सीरीज डिफरेंट मतलब डिफरेंट दो सभी के बीच का अंतर अगर सेम है तो फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर का सम डिवाइडेड बाई टू कर दीजिए, वही आपका औसत आ जाएगा। सिंपल है, मतलब चौवन बट्टे दो मतलब सत्ताईस, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, एक निश्चित बिल पर सत्ताईस प्रतिशत की छूट और बीस और दस प्रतिशत की दो क्रमिक छूट के बीच का अंतर दिया है छप्पन। देखिए एक सत्ताईस परसेंट का छूट हुआ और एक क्या है बीस और दस प्रतिशत की दो क्रमिक छूट, कितना छूट हो जाएगा एक तीस माइनस दो मतलब अट्ठाईस प्रतिशत। इस दोनों का अंतर कितना होगा एक परसेंट, एक परसेंट का वैल्यू दिया है आपका छप्पन, तो धनराशि निकालना है मतलब हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना जाएगा छप्पन सौ, सिंपल है छप्पन सौ, ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस को देखेंगे, कॉफी और चाय के मूल्य का अनुपात दिया है तीन अनुपात चार और एक परिवार में उपभोग की जाने वाली उनकी मात्रा कितना है चार अनुपात सात। कॉफी और चाय पर होने वाले व्यय का अनुपात निकालना। देखिए कॉफी है ठीक है तीन और चाय कितना है चार, मतलब अगर हम मान लेते हैं कॉफी का मूल्य क्या है तीन रुपीज है और पर क्वांटिटी, और चार चाय का मूल्य कितना है चार रुपीज पर क्वांटिटी। कहा गया है उनका उपभोग मतलब चार केजी मान लेते हैं कॉफी का यूज होता है और चाय का कितना होता है सात किलो होता है, दोनों का व्यय कितना जाएगा बारह अनुपात अट्ठाईस, मतलब बारह अनुपात अट्ठाईस आपका आंसर होगा। चार से आप काट लेंगे तो कितना होगा तीन अनुपात सात, ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर बाईस चौबीस को देखेंगे, चौबीस में कहा गया है एक नाव धारा के प्रतिकूल दिशा में एक घंटे में तीन किलोमीटर चलती है। धारा के प्रतिकूल का मतलब क्या होगा, धारा के विपरीत दिशा में जा रहा है, मतलब अगर शांत जल में नाव की चाल x है और धारा की चाल y है तो x माइनस वाई का वैल्यू कितना जाएगा थ्री किलोमीटर पर आवर, ये होगा, ये आ जाएगा दोनों का स्पीड। और धारा के अनुकूल मतलब x प्लस वाई ये कितना जाएगा बारह मिनट में एक किलोमीटर जाता है, तो मतलब साठ मिनट में मतलब एक घंटे में कितना जाएगा आपका पांच किलोमीटर, ठीक है। तो पूछा गया है नाव को स्थिर जल में छह किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, तो स्थिर जल में नाव की चाल कितना जाएगा, दोनों को जोड़ लेंगे तो कितना जाएगा टू एक्स मतलब आठ बट्टे दो, मतलब शांत जल में नाव की चाल कितना जाएगा चार किलोमीटर प्रति घंटा। तो पूछा गया है नाव को स्थिर जल में छह किलोमीटर जाने में कितना समय लगा, छह बट्टे चार मतलब तीन बट्टे दो मतलब डेढ़ घंटा, एक घंटा तीस मिनट, ऑप्शन नंबर एक में दिया हुआ है।
क्वेश्चन नंबर 25 को देखिएगा, कहा गया है हाइट एंड डिस्टेंस का सवाल है। कहा गया है जब सूर्य का शीर्ष लंब 45 की तुलना में 30 होता है तो समतल जमीन पर खड़े एक टावर की छाया 40 मीटर अधिक लंबी बनती है, तो टावर की ऊंचाई ज्ञात करना है। देखिए एक टावर है, ये अभी अगर 30 डिग्री का एंगल, सॉरी 45 डिग्री का एंगल बना रहा है, 45 के बदले अगर यह 30 बनाता है तब ये क्या है, पहले की तुलना में 40 मीटर लंबा इसका छाया बन जाता है। अगर ये हाइट मान लेते हैं एच है तो ये भी कितना जाएगा आपका एच, क्योंकि 45 डिग्री में क्या होगा, ये हाइट और बेस दोनों इक्वल होगा। तो आपसे पूछा गया है ये टावर की ऊंचाई निकालना है, मतलब अगर आप टेन थर्टी का यूज कीजिएगा, tan thirty is equal to कितना हो जाएगा एच बटे ये कितना होगा total H plus forty, simple है। अब ये रूट अंडर ये कितना हो जाएगा tan thirty value root under one बटे रूट अंडर थ्री, सॉल्व कर लीजिए आपको कितना जाएगा, ये होगा root under three H root under three H minus H is equal to आपका हो जाएगा फोर्टी। ठीक है, अब इसको एच कॉमन ले लीजिएगा, कितना जाएगा root under three minus one is equal to forty, H का वैल्यू कितना जाएगा फोर्टी बटे रूट अंडर, मतलब फोर्टी बटे root under three minus one. अब इसको रेशनलाइज कीजिए कितना जाएगा फोर्टी बटे two into root under three plus one, मतलब twenty into root under three plus one, option number तीन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, छब्बीस कहा गया है एक त्रिभुज के दो कोणों का माप तीन अनुपात सात के अनुपात में है, यदि इन दो कोणों का योग तीसरे कोण के माप के बराबर है तो सबसे छोटा कोण ज्ञात करना है। देखिए अगर एक कोण तीन यूनिट है, दूसरा कोण सात यूनिट है, तीसरा कोण कितना हो जाएगा, इस दोनों के योग मतलब दस यूनिट का तीसरा कोण है। आपको पता है किसी भी त्रिभुज के तीनों कोण के योग का माप कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, मतलब सात तीन दस मतलब दस बीस यूनिट का वैल्यू कितना दिया हुआ है एक सौ अस्सी, मतलब एक यूनिट का वैल्यू कितना जाएगा नौ डिग्री। तो हमसे क्या पूछा सबसे छोटा कोण मतलब तीन यूनिट की वैल्यू कितना जाएगा नौ या सत्ताईस, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में देखेंगे, यदि एक तिर्यक छेदी रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिच्छेद करती है, मतलब ये समांतर रेखाएं हैं, कोई तिर्यक रेखा इसको प्रतिच्छेद करती है, ठीक है, और तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ के दो आंतरिक कोणों के बीच का अंतर कितना है चालीस डिग्री, मतलब आंतरिक कोण अगर ये x है तो ये कितना जाएगा x प्लस फोर्टी या फिर x माइनस फोर्टी, दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं, दोनों का अंतर कितना होगा फोर्टी डिग्री। तो आंतरिक कोण में सबसे छोटा कोण ज्ञात करना है, मतलब x का वैल्यू आपको निकालना है। आपको पता है कोई भी अगर समांतर रेखाएं हैं, ठीक है, कोई प्रतिच्छेदी रेखाएं अगर इसको काटती है तो ये जो ये अल्टरनेटिव एंगल, ये क्या होगा अल्टरनेटिव एंगल मतलब एकांतर कोण क्या होता है बराबर, मतलब ये भी कोण कितना जाएगा x डिग्री होगा। अब क्या है ये दोनों कोण का योग कितना हो जाएगा आपका, अगर हम इस दोनों कोण के योग को बात करें तो कितना जाएगा, दोनों का योग कितना होगा एक सौ अस्सी डिग्री, मतलब two x plus forty equal to कितना जाएगा एक सौ अस्सी, मतलब एक्स का वैल्यू कितना जाएगा आपका सत्तर। निकालना क्या है, सबसे छोटे कोण मतलब एक्स है तो एक्स का वैल्यू कितना जाएगा सत्तर, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में देखिए सिंप्लीफिकेशन का सवाल है, कहा गया है x square minus nine into nine x square minus one बट्टे एक्स माइनस वन बट्टे x into one minus x बट्टे थ्री इंटू नाइन बट्टे इतना वैल्यू दिया है, को सिंप्लीफाई करके इसका आंसर बताना है। देखिए नीचे में देखिएगा तो एक्स माइनस वन बट्टे three into x plus one बट्टे थ्री, इसको हम क्या लिखेंगे ऊपर वाले बिना सिंप्लीफाई किए हुए, तो कितना होगा a plus b into a minus b, मतलब a square minus b square, मतलब कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन बट्टे नाइन। हम सिर्फ ऊपर नीचे वाले सिंप्लीफाई कर रहे हैं, इंटू देखिए वन माइनस एक्स बट्टे थ्री और ये कितना है वन प्लस एक्स बट्टे थ्री, ये भी कितना हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर बट्टे नाइन। थोड़ा सा और हम इसको सिंप्लीफाई करें तो कितना लिख सकते हैं nine x square minus one बट्टे नाइन इंटू ये कितना हो जाएगा नाइन माइनस एक्स स्क्वायर बट्टे नाइन। देखिए अब nine x square minus one, देखिए ये से आपका ये वाले पार्ट से ये आपका हो जाएगा कैंसिल, सिंपल। देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, यहाँ पर क्या है nine x minus x square, मतलब ये भी ये भी हो जाएगा कैंसिल, लेकिन आपका माइनस कॉमन ले लेंगे, ठीक है, मतलब जितने भी एक्स वाई टर्म हो गया आपका कैंसिल। नीचे में देखिए नीचे में क्या हो जाएगा नाइन इंटू नाइन, नीचे जाएगा ऊपर तो कितना होगा इक्यासी इंटू ऊपर में एक ये नाइन बचा हुआ है मतलब नाइन, ये भी माइनस है तो कितना हो जाएगा seven hundred ninety sorry seven hundred twenty nine, option number एक माइनस में दिया है तो ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट होगा। अब देखिए second last question, question number उनतीस, ये भी क्या है हाइट एंड डिस्टेंस का सवाल है। कहा गया एक आदमी ने दो अलग अलग अवलोकन बिंदु P और Q से क्रमशः साठ डिग्री और तीस डिग्री के उन्नयन कोण पर बिजली के खंभे के शीर्ष का अवलोकन किया। P और Q के बीच की दूरी दस सेंटीमीटर मीटर है, दस मीटर है, तो खंभे की ऊंचाई मीटर में निकालना है। खंभे की ऊंचाई ये हो गया हमारा, ठीक है। देखिए ये हम मान लेते हैं हमारा P है और ये क्या है आपका Q है। P के जब अवलोकन करता है उस समय साठ डिग्री बनता है और ये कितना है तीस डिग्री का बनाता है, और P और Q के बीच का दूरी दिया है आपका दस मीटर। तो आपको निकालना है खंभे की हाइट, ठीक है। ये मान लेते हैं R है और ये मान लेते हैं तो आर एस का लेंथ निकालना है, ठीक है। अगर हम ये मान लेते हैं H है तो ये रूट अंडर कितना है, रूट अंडर थ्री एच हो जाएगा, क्योंकि ये आपका सिक्सटी डिग्री दिया है, ठीक है। तो अब आपको निकालना है ये देखिए टेन थर्टी वैल्यू कितना होता है वन बट root under three, one root under three equal कितना होगा रूट अंडर थ्री एच बट ये कितना हो जाएगा एच प्लस टेन, ठीक है। ये चल जाएगा इधर, मतलब आपको कितना हो जाएगा h plus ten is equal to, इधर मल्टीप्लाई में जाएगा कितना होगा थ्री एच, ठीक है। ये चल जाएगा यानी कितना होगा two h is equal to two h is equal to कितना हो जाएगा टेन, तो एच का वैल्यू कितना जाएगा आपका फाइव, एच का वैल्यू फाइव, तो ये कितना हो जाएगा आपका three root under three h का वैल्यू निकालना है, मतलब five root under three, option number तीन आपका करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर तीस मतलब क्वेश्चन नंबर लास्ट को देखिए, एक विद्यालय के पैंतीस गैर शिक्षक मतलब शिक्षण स्टाफ सदस्य सहित चालीस कर्मचारियों का औसत वेतन दिया है चार हजार है। यदि गैर शिक्षण गैर शिक्षण स्टाफ सदस्यों की औसत वेतन कितना है बयालीस सौ, तो विद्यालय के शेष स्टाफ का वेतन ज्ञात करना है। देखिए नॉन टेक्निकल टीचर मतलब मान लेते हैं एनटी, ठीक है, टोटल संख्या कितना है इसका पैंतीस पैंतीस और टेक्निकल मान लेते हैं टेक्निकल कितना है, अगर टोटल चालीस है तो नॉन टेक्निकल कितना है पैंतीस है, तो टेक्निकल कितना जाएगा आपका पाँच हो जाएगा। अब देखिए।
सभी का देखिए, और देखिए अब कहा गया यदि गैर शिक्षक सदस्यों का औसत वेतन दिया है आपका कितना बयालीस सौ, ठीक है, इसका मान लेते हैं हमें एक्स है, तो सभी का चालीस का औसत वेतन कितना है चार हजार है, ठीक है। मिक्सचर एलिगेशन से लगाइएगा तो ये कितना हो जाएगा आपका बयालीस सौ माइनस चार हजार, मतलब कितना हो जाएगा दो सौ, और एक बार ये कितना हो जाएगा चार हजार माइनस एक्स, चार हजार माइनस एक्स, सिंपल है देखिए। और ये कितना रेशियो है सेवन रेशियो एक, मतलब एक यूनिट का वैल्यू आपका दो सौ है तो सात यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा चौदह सौ, मतलब चार हजार minus x is equal to कितना हो जाएगा आपका चौदह सौ, मतलब एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा चार हजार माइनस चौदह सौ, मतलब कितना हो जाएगा आपका छब्बीस सौ। ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा, ठीक है। Question number sorry question number तीस टोटल कंप्लीट हो गया। इस तरह से आपका तीस के तीस सवाल आपका कंप्लीट हुआ। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।